आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ पेश श्वेता गर्ग और आप देख रहे हैं prime TV. और अब वक्त तो चला है 4 बजे की 4 बड़ी खबरों का। तो आइए रुख करते हैं आज की सबसे पहली बड़ी खबर की तरफ। अपने संसदीय क्षेत्र के 2 दिवसीय दौरे पर पहुंचे हैं वाराणसी के सांसद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक की, जो सुबह लगभग करीब 10 बजे से शुरू हुई, जिसमें सभी मुख्यमंत्री अपने राज्यों में कराए गए विकास कार्यों का ब्यौरा देते दिखे। बनारस रेल इंजन कारखाना के प्रशासनिक भवन में आयोजित बैठक में भाजपा शासित 11 प्रदेशों के मुख्यमंत्री और कई उप मुख्यमंत्री के अलावा भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा और राष्ट्रीय संगठन मंत्री बीएल संतोष भी मौजूद रहे। इस बैठक का एजेंडा सार्वजनिक नहीं किया गया, लेकिन माना जा रहा है कि यूपी समेत 5 राज्यों में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर पार्टी की रणनीति तय की गई है। काशी में पीएम मोदी की आज पाठशाला चली है, जहां पर तमाम मुख्यमंत्री मौजूद रहे, जिसमें आज आने वाले चुनाव पर आज कुछ रणनीति तय की गई है। आपको बता दें कि भाजपा शासित 11 प्रदेशों के मुख्यमंत्री और कई उप मुख्यमंत्री के अलावा भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा और राष्ट्रीय संगठन महामंत्री बीएल संतोष भी मौजूद रहे। इस बैठक का एजेंडा सार्वजनिक नहीं किया गया, लेकिन माना जा रहा है कि यूपी समेत 5 राज्यों में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर पार्टी की रणनीति तय की गई है। मुख्यमंत्री की आज प्रधानमंत्री ने सभी मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक की है, जिसमें तमाम रणनीतियां तय की गई हैं। आने वाले चुनाव को देखते हुए भाजपा शासित 11 प्रदेशों के मुख्यमंत्री और कई उप मुख्यमंत्री के अलावा भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा और राष्ट्रीय संगठन महामंत्री बीएल संतोष मौजूद रहे और इस बैठक का एजेंडा सार्वजनिक नहीं किया गया है, लेकिन माना जा रहा है कि यूपी समेत 5 राज्यों में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर पार्टी की रणनीति तय की गई है। काशी विश्वनाथ में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का 2 दिवसीय दौरा था, जहां पर प्रधानमंत्री ने तमाम कार्यक्रमों में शिरकत की। आज उन्होंने कई मुख्यमंत्रियों के साथ में बैठक की है और उसमें रणनीति तय की गई है। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता गौरव श्रीवास्तव हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। तो गौरव, क्या कुछ जानकारी मिल पा रही है इस खबर पर, क्या है पूरा मामला?
रहते हैं और यहाँ की जो प्रगति है, विकास है, उसकी समीक्षा वो वहाँ पर पीएमओ अपने कार्यालय से बैठ के करते रहते हैं और जानते हैं कि उनका संसदीय क्षेत्र है बहुत महत्वपूर्ण है और सबसे बड़ी बात है उत्तर प्रदेश की आध्यात्मिक नगरी भी है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हमेशा वाराणसी के विकास के लिए तत्पर रहते हैं और तमाम तरह की योजनाओं के माध्यम से वाराणसी को लगातार सौगात देते रहते हैं। तो माना जा रहा था कि जिस तरह से प्रधानमंत्री मोदी का दो दिवसीय दौरा था, कल भी उन्होंने जो आपका काशी विश्वनाथ कॉरिडोर था उसका लोकार्पण किया था और वहाँ पर पूजा अर्चना भी की थी। उसके बाद जो क्रूज था उस पर भी उन्होंने सवारी की थी। उसके साथ भी वहाँ पर जो शाम को गंगा आरती हुई थी और वहाँ पर तमाम कभी बड़ी संख्या में दीपों का जो आपका दीपक लगाए गए थे। तो बड़ा कार्यक्रम था, उसमें भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सम्मिलित हुए थे। उसके साथ उनके साथ में प्रधानमंत्री जो आपकी उत्तर प्रदेश की राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और दोनों डिप्टी सीएम यानी दिनेश शर्मा और कृष्ण प्रसाद मौर्य समेत तमाम बड़े नेता जो थे वो इस कार्यक्रम में मौजूद थे। इसका माना जाता है कि क्योंकि प्रधानमंत्री अमूमन कम ही उत्तर प्रदेश के दौरे पर आते हैं, पर जिस तरह से पूर्वांचल की जो राजनीति है, क्योंकि पूर्वांचल बहुत महत्वपूर्ण क्षेत्र है, 156 सीटें पूर्वांचल की सीटों से आती हैं और इस 56 सीटों में पिछली बार बीजेपी को लगभग लगभग 126 सीटों पर जीत हासिल हुई थी अगर अपने सहयोगी दलों को मिलाकर। तो माना जाता है कि पूर्वोत्तर की राजनीति है उसको भी पूरी तरह से अपने पाले में करने का प्रयास किया जा रहा है, जिसकी शुरुआत लगातार हो चुकी है। पहले भी कई दौरे हुए हैं और प्रधानमंत्री इसके पहले कुशीनगर भी गए थे, वहाँ पर उन्होंने जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसका उद्घाटन किया था, उसका लोकार्पण किया था। तो माना जाता है कि अब लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उत्तर प्रदेश में सक्रिय है, क्योंकि उत्तर प्रदेश के अलावा चूंकि गोवा, मणिपुर, उत्तराखंड और पंजाब में भी चुनाव है, उसको देखते हुए लगातार प्रधानमंत्री काम कर रहे हैं, बैठक कर रहे हैं। इसके चलते बनारस में आज जो लगभग लगभग 12 मुख्यमंत्री और 3 डिप्टी सीएम वहां पर आए थे, उनकी बैठक थी, जिसमें जो भाजपा शासित क्षेत्र हैं उन सभी क्षेत्रों के जो मुख्यमंत्री शामिल हुए थे। बड़े बड़े नाम, चाहे योगी आदित्यनाथ का है, चाहे शिवराज सिंह चौहान बोले, पुष्कर धामी बोले, जयराम ठाकुर बोले, मनोहर लाल खट्टर बोले, हेमंत बी शर्मा बोले, तो तमाम बड़े ऐसे नाम हैं जो भाजपा के जो शासित प्रदेश है वहाँ पर मुख्यमंत्री हैं, वो सारे लोग आए थे। खास तौर पर कहा गया है जो उत्तर प्रदेश, गोवा, मणिपुर, उत्तराखंड और पंजाब, इन सभी क्षेत्रों के जो पदाधिकारी हैं और जो मंत्री आए थे उन सबसे बैठक की गई है। हालांकि इस बैठक का कोई एजेंडा सार्वजनिक नहीं किया गया, पर साफ तौर पर देखी गई है कि आगामी चुनाव को देखते हुए रणनीति बनाने के बाद, इसके अलावा सबसे बड़ी बात है कि जनता के बीच संवाद कैसा हो और सरकार की जो योजनाएं हो, चाहे वो खाद्यान्न की योजना हो, चाहे उज्ज्वला योजना हो, चाहे पीएम आवास की योजना हो, उन सभी योजनाओं को बेहतर तरीके से जनता तक पहुँचाया जाए, जिससे जनता के बीच जो एक आधारशिला गया है, जो बेहतर काम का जो भी मैसेज गया है, एक संदेश गया है, वो कायम बना रहा है, जिससे आने वाले भविष्य में जो चुनाव होंगे उन्हें भारतीय जनता पार्टी प्रचंड बहुमत के साथ सत्ता में आए।
जी, जिस तरीके से अभी आज जो मुख्यमंत्रियों के साथ में आज बैठक की गई है उसमें मुख्य एजेंडा नहीं क्लियर किया गया है, उसका मुख्य एजेंडा क्या हो सकता है, क्या होगी उनकी रणनीति?
देखिए तो मैंने आपको पहले ही बताया कि चूंकि सारे प्रदेशों के जो मुख्यमंत्री थे वो यहाँ पर आए थे, जो कि भाजपा शासित प्रदेश हैं। इसके अलावा इस बैठक में खास तौर पर मैं आपको बता दूं कि जनता से संवाद किस तरह स्थापित करना है और सरकार की जो भी योजना है, केंद्र सरकार की सारी योजनाएं, केंद्र सरकार की सारी योजनाओं को जनता के पास कैसे पहुंचे, जो अंतिम पायदान पर जो लोग मौजूद हैं, जो लाभार्थी मौजूद है, उन तक योजना पहुंचनी चाहिए। इसका लेकर रणनीति बनाई। खासतौर से जो 5 राज्य हैं जहां पर चुनाव होना है, उनके मुख्यमंत्री के साथ एक बैठक की गई है और साथ ही साथ उन सारे मुख्यमंत्री को संदेश दे दिया गया है प्रधानमंत्री मोदी द्वारा कि इस बैठक के माध्यम से आप अपनी रुचि दिखाइए और रणनीति बनाइए, क्योंकि आप जो भी काम करेंगे उसका असर आने वाले चुनाव में पड़ेगा। क्योंकि अभी 5 राज्यों के चुनाव, उसका अन्य राज्यों में चुनाव होने हैं और 2024 में आपके लोकसभा चुनाव भी हैं। इसको देखते हुए कि सारे लोगों को तैयारी के गुण दिए हैं और एक पाठशाला कह सकते हैं कि पाठशाला लगाई गई है जहां पर सारे जो प्रदेशों के मुख्यमंत्री आए हैं, जो भाजपा शासित हैं, उन सबको जानकारी दी गई किस तरह काम करना है और किस तरह की रणनीति के तहत हमको आने वाले भविष्य में जनता के बीच जाना है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया गौरव हमारे साथ इस खबर पर जुड़ने के लिए। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज मुख्यमंत्रियों के साथ में बैठक की है, जहां पर उन मुख्यमंत्रियों के साथ पाठशाला लगाई है कि किस तरीके से कार्य किया जाएगा और उस पर विशेष संबोधन भी उन्होंने दिया है और सभी को नए दिशा निर्देश दिए हैं। और अब चलते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने काशी विश्वनाथ धाम के उद्घाटन के एक दिन बाद बहुजन समाज पार्टी की प्रमुख MAYAWATI ने भाजपा पर कटाक्ष करते हुए कहा कि विधानसभा चुनाव की घोषणा से ठीक पहले अधूरी परियोजनाओं का उद्घाटन करने से पार्टी को अपने मतदाता आधार का विस्तार करने में मदद नहीं मिलेगी। आगे MAYAWATI ने कहा कि मुझे उम्मीद है कि पंजाब में अगले विधानसभा चुनाव में सुखबीर सिंह बादल के नेतृत्व में ShiromaniAkaliDal और बहुजन समाज पार्टी का गठबंधन पूर्ण बहुमत के साथ सत्ता में आएगा। आइए आपको सुनाते हैं कि क्या कुछ कहा है MAYAWATI ने अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान। बातें वहां पर जनता के समक्ष रखी हैं। हम आपको बता दें कि पंजाब में अगले विधानसभा चुनाव में सुखबीर सिंह बादल के नेतृत्व में ShiromaniAkaliDal और बहुजन समाज पार्टी का गठबंधन पूर्ण बहुमत के साथ सत्ता में आएगा। और आइए आपको सुनाते हैं कि क्या कुछ कहा है MAYAWATI ने अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता गौरव लाइव हमारे साथ जुड़ चुके हैं। तो गौरव, क्या कुछ जानकारी मिल पा रही है, आखिर किस तरीके की प्रेस कॉन्फ्रेंस आज की गई है?
तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है, जो उनकी बसपा सुप्रीमो है MAYAWATI है, वो लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से अपने एजेंडे को क्लियर करती हैं, अपनी बात बताती है किस तरह हम आने वाले भविष्य में काम करेंगे। और उनका जो एक शुरू से तरीका रहा है कि उनकी तरफ से कोई भी बड़ा नेता है इस तरह के बयान नहीं देता है, पर हमेशा से ही बसपा सुप्रीमो एकजुट आती हैं और अपनी तरफ से एक अलग से प्रेस कॉन्फ्रेंस करके हर बयान देती है, हर बड़ी बात बोलती है। जिसके तहत आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। उन्होंने खास तौर पर कहा कि पंजाब में जो चुनाव है, 2022 में चुनाव है, बड़ा चुनाव है, पंजाब में वो अकाली दल के साथ चुनाव लड़ेंगी। मैं कहता हूँ अकाली दल पहले बीजेपी की सहयोगी पार्टी रहा है। उनकी एक जो आपकी विधायक रही है जो हरसिमरत कौर, जो कि जो आपकी मोदी सरकार में आपकी खाद्य प्रसंस्करण मंत्री थी, उन्होंने हाल में ही अभी किसान कानून जो कृषि कानून था वो लागू किए गए थे, उसके चलते इस्तीफा दे दिए थे। तब से माना जा रहा था कि अकाली दल और बीजेपी में एक अलगाव सा हो गया है, क्योंकि उनकी जो मंत्री थी उन्होंने अचानक यानी जो आपका इस्तीफा दे दिया था, इसके मानते चला जा रहा था कि आने वाले भविष्य में पंजाब चुनाव में अकाली दल गठबंधन करेगा कि नहीं करेगा। पर इस पर एक अलग ही पटकथा चलती रही है और इस पर आज जो बसपा सुप्रीमो MAYAWATI ने ऐलान कर दिया है कि आने वाले भविष्य में यानी 2022 के चुनाव में पंजाब में वो ShiromaniAkaliDal के साथ गठबंधन करके चुनाव लड़ती नजर आएंगी। मैं आपको बता दूं कि पंजाब में भी मैं अगर खासम खास वोट बैंक है, अगर दलित वोट बैंक की बात करें तो लगभग लगभग 40% से ऊपर दलित वोट बैंक पंजाब में है, जिसको देखते हुए ShiromaniAkaliDal और बीएसपी की लगातार बातचीत चल रही थी। ये बातचीत लगभग लगभग जून 2021 से शुरू हुई थी और लगातार माना जा रहा था कि इस बातचीत का जरूर कोई हल निकलेगा और परिणाम इसका निकलेगा, और वो ही सकारात्मक परिणाम आज बहुजन समाज पार्टी की जो सुप्रीमो है उन्होंने घोषित किया है कि आने वाले विधानसभा चुनाव में 2022 के विधानसभा चुनाव में वो ShiromaniAkaliDal के साथ पंजाब में चुनाव लड़ती नजर आएंगी।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया गौरव हमारे साथ इस खबर पर जुड़ने के लिए। तो MAYAWATI ने आज करी है प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसमें उन्होंने तमाम बातों पे बातचीत की है, तमाम बातों पे चर्चा की है आज अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान। और अब बढ़ते हैं अपनी अगली बड़ी खबर की तरफ, जो कि यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अखिलेश यादव 2 दिवसीय दौरे पर जौनपुर पहुंचे, जहां वो विजय रथ यात्रा के साथ सभी विधानसभा क्षेत्रों में जाएंगे। पहले दिन वो 2 स्थानों और दूसरे दिन 4 स्थानों पर सभा को संबोधित करेंगे। अखिलेश यादव आज जौनपुर के 2 दिवसीय दौरे पर पहुंचे हैं, जहां पर वो पहले दिन 2 स्थानों और दूसरे दिन 4 स्थानों पर सभा को संबोधित करेंगे।
सपा प्रमुख अखिलेश यादव का 2 दिवसीय दौरा जौनपुर में है, जहां पर वो कई स्थानों पर शिरकत करेंगे, जहां पर वो अपनी विजय रथ यात्रा लेकर पहुंचे हैं। और इस खबर पर भी ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता गौरव श्रीवास्तव हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। तो गौरव, क्या कुछ जानकारी मिल पा रही है, आखिर उनका जो विजय रथ यात्रा जो चल रही है उसमें किस तरीके के कार्यक्रम किए जा रहे हैं?
देखिए, एक सवा महीने पहले उनकी जो समाजवादी विजय यात्रा शुरू हुई है, इसका ये 7वां चरण है जहां पर अखिलेश जौनपुर गए हुए हैं और यहां पर वो लगातार जनता के बीच जा रहे हैं। और समाजवादी विजय यात्रा के माध्यम से वो जनता को बता रहे हैं कि अगर समाजवादी पार्टी सरकार में नहीं आती है तो कई तरह के जो नुकसान है वो बीजेपी ने अब तक दिए हैं, वो नुकसान जारी रहेंगे और जनता को कहीं से राहत नहीं मिलेगी। आपको बता दूं, इस 6 चरणों के हो चुके हैं, 7वां चरण उनका यात्रा कराएगा, जिसमें वो आज उन्होंने 2 जो विधानसभा क्षेत्र है वहाँ पर उन्होंने अपनी जनसभा को संबोधित किया है। इसके अलावा कल के अगर उनके कार्यक्रम की बात करें तो लगभग लगभग 4 विधानसभा क्षेत्र में कल वो लोगों को संबोधित करेंगे। तो माना जा रहा है बड़ा दौरा कि जौनपुर हमेशा से ही उनका खास रहा है और जौनपुर की स्थिति ये रही है कि अगर जौनपुर में आपने परचम लहरा दिया तो पूर्वोत्तर की तमाम जो चीज़ें हैं वो आपके पक्ष में आने का हो जाती हैं। और जिस तरह आप देख रहे हैं पूर्वांचल में बीजेपी भी अपने गठबंधन को, अपने लोगों को मजबूत करने में लगी है और लगातार वहां पर रैली और जनसभाओं के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी जन समर्थन जुटाने में लगी हुई है। तो माना जा सकता है कि अखिलेश यादव भी अपने पीछे नहीं है और इसी 7वें चरण की यात्रा के तहत वो जौनपुर पहुंचे हैं और जौनपुर में लोगों के बीच अपना जो है समर्थन जुटाने की प्रयास करने लगे हुए हैं।
जी, तो बहुत बहुत शुक्रिया गौरव हमारे साथ इस खबर पर जुड़ने के लिए। तो अखिलेश यादव का विजय रथ यात्रा चल रही है, जहां वो जौनपुर पहुंचे हैं अपनी विजय रथ यात्रा लेकर, जहां पर वो तमाम स्थानों पर शिरकत करेंगे। 2 दिवसीय दौरा है अखिलेश यादव का। आगरा में वैश्विक महामारी कोरोना से जंग लड़ने के लिए वैक्सीनेशन की शुरुआत हुई थी, जहां वैक्सीनेशन रजिस्ट्रेशन के नाम पर अवैध वसूली का खेल देखने को मिला। जहां नारायण सत्य नगर प्राथमिक विद्यालय में 10 रुपए लेकर वैक्सीनेशन का रजिस्ट्रेशन किया जा रहा है, जिसकी अवैध वसूली का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। खबर आगरा से हम आपको बता रहे हैं, जहां पर वैक्सीनेशन की अवैध वसूली का खेल लगातार चल रहा है, जहां वैक्सीनेशन रजिस्ट्रेशन के नाम पर अवैध वसूली का खेल देखने को मिला है। जहां नारायण सत्ता नगर प्राथमिक विद्यालय में 10 रुपए लेकर वैक्सीनेशन का रजिस्ट्रेशन किया जा रहा है, जिसकी अवैध वसूली का वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा है। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारी संवाददाता ममता हमारे साथ लाइव जुड़ चुकी हैं। तो ममता, क्या कुछ जानकारी मिल पा रही है इस खबर पर, किस तरीके से अवैध वसूली की जा रही है?
बिल्कुल श्वेता, मैं आपको बता दूं कि जिस तरह कोरोना महामारी वैश्विक जो सरकार के द्वारा वैक्सीनेशन का अभियान चलाया था जो कि पूरे भारत देश में चला था, उसी को लेकर के आगरा में भी काफी दिनों से जब से ये वैक्सीनेशन का अभियान शुरू किया गया था भारत देश के अंदर, तभी से आगरा के अंदर भी वैक्सीनेशन लगातार जारी था। जो बाकी कुछ लोग अभी जो रह गए थे वैक्सीनेशन कराने के लिए, जिनका वैक्सीनेशन कराने के लिए एक रजिस्ट्रेशन कराना होता है, उसको कराने के लिए जब लोग जा रहे थे तो कुछ लोगों के द्वारा जहां स्वास्थ्य के जो आगरा के एतमादुद्दौला थाना के जो नारायण क्षेत्र है उसका एक प्राथमिक विद्यालय है वहाँ, तो वहाँ एक जो 10 रुपए का जो रुपया लेके 10 रुपए लेकर के वो अवैध वसूली की जा रही थी। कोरोना महामारी वैश्विक महामारी के लिए जो कि सरकार के द्वारा जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट था, जो टीकाकरण भी फ्री ऑफ कॉस्ट था, रजिस्ट्रेशन का भी कोई फीस नहीं था, फिर भी जो स्वास्थ्य कर्मी थे वो 10 रुपए का आज फीस लेकर के आज उनका एक वीडियो वायरल हुआ है जो कि नारायण के जो प्राथमिक विद्यालय वहां का बताया जा रहा है। तो देखा जा रहा है कि जिस तरह साफ तौर से जब वैश्विक महामारी जैसी जो कि सरकार के द्वारा जो योजना चलाई जा रही है तो जनता तक पूरी ठीक तरह से नहीं पहुंची, अगर पहुंचती है तो बीच में अवैध वसूली जैसे जो अवैध जो ठेकेदार हैं वो इस चीज को जनता तक पूरी तरह नहीं जाने देते हैं। तो यही इस तरह का आज एक वीडियो सामने आया है जिसमें साफ तौर से 10 रुपए पर रजिस्ट्रेशन के नाम पर जो स्वास्थ्य कर्मचारी हैं वो अवैध वसूली कर रहे हैं। जी
ममता, ये अवैध वसूली जिस तरीके से अभी चुनिंदा जगहों पे ही हो रही है या जगह जगह पर इस तरीके की चीजें हो रही हैं?
फिलहाल जिस तरह जो वीडियो वायरल हुआ है उसमें अभी फिलहाल एक जगह का वीडियो आया है। इस तरह देखा जा रहा है कि जहां अभी तो एक ही जगह का है, देखा जा रहा है कि स्वास्थ्य कर्मचारी जिस तरह एक जगह कर रहे हैं तो हो सकता है कि कहीं और का भी वीडियो सामने आ सकता है, या वो सतर्क हो जाए इस वीडियो इस खबर के देखने के बाद, या वो सतर्क हो जाए तो नहीं भी आ सकता। दोनों ही बातें हैं। लेकिन जिस तरह अवैध वसूली जो की जा रही है, जो फ्री ऑफ कॉस्ट जो चीज मिल रही है जनता के लिए, वो जनता तक नहीं पहुंच पा रही। जी
जी, तो ममता, क्या जब ये मामला संज्ञान में आया है तो उसमें संज्ञान में आने के बाद क्या कुछ कार्रवाई की गई है उन लोगों पर?
जी बिल्कुल, जब स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों से सक्षम अधिकारियों से बात करने की कोशिश की तो उन्होंने दो शब्दों में पल्ला झाड़ दिया कि जो भी वीडियो जो साक्ष्य मौजूद होंगे उसके आधार पर हम जो कर्मचारी हैं, स्वास्थ्य कर्मचारी जो कि अवैध वसूली कर रहे हैं वहाँ जो वहाँ मौजूद है उनके खिलाफ विधिक कार्रवाई की जाएगी। तो देखा जा रहा है कि साफ तौर से आप पिछले एक दिन पहले ही, पिछले महज 24 घंटे पहले ही जो विधायक हैं, पूर्व कैबिनेट मंत्री भी रहे हैं, तो उनके द्वारा एक जो राशन दे करके जनता को प्रलोभन दिया जा रहा था। तो जिस तरह देख रहे हैं कि जहाँ सरकार के प्रतिनिधि भी, जनप्रतिनिधि भी इस तरह की अगर काम कर रहे हैं, तो जब अगर स्वास्थ्य कर्मचारी कर रहे हैं तो उनके लिए भी जहाँ तक है तो कोई कार्रवाई मेरे ख्याल से मुश्किल लग रही है। जी।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया ममता हमारे साथ इस खबर पर जुड़ने के लिए।
तो आगरा में चल रहा है स्वास्थ्य कर्मियों की खुली पोल, जहां पर वैक्सीनेशन का अवैध वसूली का कारोबार चल रहा है, जिसके चलते एक स्कूल में देखा गया कि वैक्सीनेशन के रजिस्ट्रेशन के नाम पर 10 रुपए की वसूली की जा रही है, जिसकी अवैध वसूली का वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। 4 बजे की चार बड़ी खबरों में फिलहाल बस इतना ही और देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv. नमस्कार।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।